किसी जंगल में एक शेर रहता था। एक दिन वह सो रहा था। अचानक कहीं से एक छोटा चूहा आया। वह शेर के ऊपर चढ़कर उछल कूद करने लगा। चूहे की उछल कूद से शेर की नींद खुल गई। उसने चूहे को अपने पंजों में जकड़ लिया और बोला, तेरी ऐसी हिम्मत, तू मेरे ऊपर उछल कूद कर रहा है, मैं अभी तुझे मजा चखाता हूं। चूहा घबरा कर बोला, महाराज मुझ पर दया कीजिए, मुझसे गलती हो गई, मुझे छोड़ दीजिए, हो सकता है मैं कभी आपके काम आ सकूं। चूहे की बात सुनकर शेर जोर से हंसा, लेकिन दया करके उसने चूहे को छोड़ दिया। कुछ दिन बाद शेर किसी शिकारी के जाल में फंस गया और बाहर निकलने के लिए जोर जोर से दहाड़ते हुए जाल काटने की कोशिश करने लगा। तभी चूहे को शेर की दहाड़ सुनाई पड़ी। आवाज सुनते ही वह शेर के पास जा पहुंचा। अरे महाराज, आप जाल में कैसे फंस गए? आप चिंता न करें, मैं अभी आपको मुक्त करता हूं। ये कहकर चूहे ने जाल काट दिया। शेर जाल से मुक्त हो गया। उसने चूहे को धन्यवाद दिया और कहा, चूहे भाई, तुमने आज मुझे जाल से छुड़ाकर मुझ पर बहुत बड़ा उपकार किया है। मैं तुम्हारा ये उपकार हमेशा याद रखूंगा। आज मुझे ये समझ में आ गया कि छोटा हो या बड़ा, हर जीव का अपना महत्व होता है। इसलिए ठीक ही कहा गया है, यदि हम किसी की मदद करते हैं तो उसका फल हमें कभी न कभी अवश्य मिलता है।